हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले केवल एक स्टॉक के बारे में। एंड देखा जाए तो कल Stock Market में इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा चर्चाएं रहने वाली है। टेक्निकली देखा जाए तो एक्चुअल में जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि कल ये पूरा बाज़ार तो हिला देगा, बट जो एक्चुअल जो चीज़ें रहने वाली है वो शायद से हम लोग को बाज़ार ख़त्म हो जाने के बाद ही पता यहाँ पे चल जाएगी। एनीवेज, हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कौन से स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, यहाँ पे मैं इस स्टॉक के बारे में जो कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स बताने वाला हूँ उसको स्किप मत कर लेना, सिर्फ नाम देख के, वरना आप लोग बाद में कल क्वेश्चन करोगे कि ऐसा क्यों हो गया। सो, सबसे पहले ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे ओपनली बता रहा हूँ जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगी। सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं जिस कंपनी से रिलेटेड, उसका नाम है TCS। यस दोस्तों, कोई यहाँ पे नाम हाइड नहीं कर रहा, तो जो लोग जल्दबाजी में जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं, बट जो लोग सिंसियरली सुनना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ रहने वाली है। सिर्फ रिजल्ट के चलते ये इंपॉर्टेंट बात मैं नहीं बताने वाला हूँ दोस्तों, बहुत कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि कल TCS आप लोगों को शॉक भी दे सकता है। यस दोस्तों, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ वो आप लोगों को ये वीडियो देखने के बाद पता चल जाएगा। जैसे मैंने कहा कल के दिन के लिए ये स्टॉक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, मीडिया सेक्टर में भी, मतलब टेलीविजन के ऊपर, सोशल नेटवर्किंग के ऊपर इसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा रहेगी, क्योंकि कल 7 तारीख को कंपनी अपने क्वार्टर टू के नंबर पेश करने वाली है। एंड दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है रिजल्ट ही प्रमाण होता है कि एक फंडामेंटल एनालिसिस के द्वारा कि क्या इस कंपनी में हम लोगों ने आगे कंटिन्यू रहना चाहिए या नहीं। सो, कल का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले है, बट उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा दोस्तों कि जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि कल इनके क्वार्टर टू के अर्निंग है, तो शायद से यहाँ पे बताया जा रहा है जो नंबर्स रहेंगे दोस्तों वो 5:30 बजे आ सकते हैं, मतलब मार्केट खत्म हो जाने के बाद आ सकते हैं। सो, इसीलिए मैंने आप लोगों को बोला कि बताया जाए तो कल के दिन के लिए ये स्टॉक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ खबरें पहले ही आ सकती है, आप लोगों को पता है, मतलब मैं एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न फिलहाल 2700 पे स्टॉक देखने को मिल रहा है। कल के दिन की मैं बात करूँ तो जैसे मैंने कहा कि 3:30 बजे के बाद रिजल्ट यहाँ पे आने वाले, बट उसके दरमियान अगर हम लोग देखें तो स्टॉक बिल्कुल फ्लैट रहेगा। बट कभी-कभी क्या हो जाता है कि ऐसा बोला जाता है, आप सभी लोगों को पता है कि पता चल जाता है कि रिजल्ट कैसे रहेंगे, अभी वो नहीं पता, बट ऐसे रैली आ जाती है या फिर गिरावट आ जाती है, तो उससे हम लोगों को अंदाज़ा आ जाता है कि रिजल्ट किस टाइप का हो सकता है। सो कल का दिन बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे क्रूशल रहने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि कोविड के वजह से बिजनेस के जो इनके रिजल्ट है उनमें हम लोग को कुछ 19-20 होते हुए देखने को मिल सकता है। मैं ये भी बताऊंगा कि रिजल्ट में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, मुझे क्या लगता है पर्सनली। उसी के साथ साथ बायबैक, डिविडेंड, ये भी कंपनी कल इससे रिलेटेड बड़ा अनाउंसमेंट कर सकती है। तो चलिए दोस्तों, ये तो चीज़ें मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दी।
रिजल्ट से पहले कोई डिविडेंड, अ, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे डिलीवरीज की बात कर रहे थे, कोई बड़ी डिलीवरी तो ऐसा कुछ भी नहीं है, 20% के आसपास, 19% के आसपास डिलीवरीज देखने को मिल रही है। सो एक नॉर्मल बात है जो कि हम लोगों ने यहाँ पे देख ली है। सो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे पहले हम लोग रिजल्ट की यहाँ पे बात करने वाले एंड एक बहुत ही बड़ा झटका यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्टली लग जाएगा। अभी देखिए जिन लोगों ने इस वीडियो को देख लिया तो उनके लिए ये कोई सरप्राइजिंग वाली बात नहीं, उनके लिए रहेगा ठीक है हम लोगों को पता था। जिन लोगों ने नहीं देखा, भगा के देख लिया, स्किप कर लिया, तो उनके लिए बहुत बड़ा झटका कल यहाँ पे लग सकता है। बट कोई आप लोगों ने टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये ऑलरेडी चीज़ें सभी लोगों को यहाँ पे पता है, बट रिटेल इन्वेस्टर को ये चीज़ें पता नहीं होती, इसलिए मैंने ये चैनल खोला था कि आप लोगों को ये चीज़ें पता होनी चाहिए। उसी के साथ साथ बायबैक से रिलेटेड कुछ हम लोगों को ज़बरदस्त चीज़ें देखने को मिल सकती है। एंड बायबैक यहाँ पे क्यों लाया जा रहा है, बहुत सारे लोग ये भी पूछ रहे थे, तो उसका भी आंसर देने की ज़रूर कोशिश मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, फटाफट हम लोग कवर करेंगे, कोई डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि डिटेल वाले जो रिजल्ट रहेंगे वो हम लोग को कल ही देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एक प्रीव्यू बताया जा रहा है कि EBIT margin to see a sharp expansion. Yes दोस्तों, ज़बरदस्त एक्सपांशन हम लोग को ईबीआईटी मार्जिन में देखने को मिल सकता है। बायबैक के ऊपर भी यहाँ पे क्या विचार रहेगा, उसके क्या डिटेल रहेंगे, उसके ऊपर भी बहुत सारे लोगों की नज़रें रहने वाली है। यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि मु-, मुझे ऐसा लगता है कि बायबैक शायद से 16,000 करोड़ से लेके 20,000 करोड़ तक यहाँ पे हो सकता है, मतलब इतना बड़ा बायबैक हो सकता है। यस दोस्तों, बहुत ही बड़ा। अभी कौन से मोड से लाएंगे, ओपन मोड या फिर मतलब पता है आप लोगों को टेंडर से भी लाया जाता है, ओपन से भी लाया जाता है। यूजुअली बोला जा रहा है कि टेंडर से यहाँ पे लाया जा सकता है। सो जितने भी ये क्वेश्चन मार्क्स है, क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, वो तो कल ही पता चल जाएगा। बायबैक लाने के पीछे का मकसद क्या है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा। सो दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है, आप सभी लोगों को पता है टाटा ग्रुप में एंड उनका जो पुराना एक पार्टनरशिप वाला ग्रुप था, 70 साल की पुरानी पार्टनरशिप है, जो कि आप सभी लोगों को पता है एसपी ग्रुप। यस दोस्तों, एसपी आप बोल सकते हो, शापूरजी पालोनजी मिस्त्री, अ, साइरस मिस्त्री तो आप लोगों ने सुना होगा। सो वो एसपी ग्रुप से रिलेटेड आप सभी लोगों को पता है बीच में अनबन चल रही थी, एसपी ग्रुप निकलना चाहता है टाटा से, आप सभी लोगों को ये भी पता है। एंड टाटा ने यही कहा है आप चाहो तो निकल सकते, सिर्फ एक काम कर लेना, वो शेयर्स किसी के और के हाथ में नहीं लगने चाहिए, वो जो टाटा का जो पूरा हम लोग बोलते हैं ना कंट्रोलिंग स्टेक, वो टाटा ग्रुप के ही पास रहना चाहिए। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पे की जा रही है, ऐसा यहाँ पे बार-बार चीज़ें यहाँ पे फिलहाल आ रही है। एनीवेज बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे अगर वो निकल गए तो क्या टीसीएस को कोई फ़र्क पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, शेयर अगर नीचे आ जाते हैं तो कंपनी में कोई एज सच डैमेज नहीं है। ये इन लोगों का सिर्फ अगर हम लोग देखा जाए तो शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड यहाँ पे हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है। सो कंपनी को लॉन्ग टर्म में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब बिजनेस तो कंपनी का अच्छा चल रहा है यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं। एंड एसपी ग्रुप का खुद का अपना पर्सनल इशू है कि उनके ऊपर कर्जा है, वो बड़ा कर्जा लेना चाहते हैं एंड इसके लिए वो टाटा ग्रुप के शेयर यहाँ पे गिरवी रखना चाहते थे टीसीएस वाले, तो ऑब्वियसली उसके लिए उनको यहाँ पे फिलहाल रोका जा रहा है।
सो, यहाँ पे आप लोग क्लियर कट पढ़ सकते हो कि मतलब सोर्सेज के द्वारा ये न्यूज़ सामने आ रही है, जो कि भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि Tata Sons doesn't want a new stakeholder in the place of Mistry, मतलब कोई दूसरे यहाँ पे फैमिली नहीं आनी चाहिए। एंड इसीलिए आप देख सकते हो 18 से 20% के आसपास की होल्डिंग है। बट यहाँ पे जो वैल्यूएशन लगाई जा रही है मिस्त्री फैमिली की ओर से वो 1.7 लाख करोड़ की है। बट यहाँ पे बताया जा रहा है कि टाटा की या फिर हम लोग कह सकते हैं सोर्सेज भी यहाँ पे बता रहे हैं जो वैल्यू यहाँ पे आती है चलो 90,000 करोड़ से लेके 1 लाख करोड़ तक यहाँ पे आ सकती है। सो ये इतना बड़ा डिफरेंस है, उससे भी हम लोगों को अनबन होते हुए देखने को मिल सकती है। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें कल के दिन के जो रिजल्ट आएंगे टीसीएस के, उसमें बहुत सारे लोगों को झटका लग सकता है, क्योंकि कंपनी का जो पैट रहेगा मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जिसको हम लोग एनपीएटी भी बोलते हैं दोस्तों, वो एनपीएटी हम लोगों को यहाँ पे शायद से गिरते हुए भी देखने को मिल सकता है। यस दोस्तों, 6700 तक इनका एनपीएटी यहाँ पे हम लोग को नीचे आते देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली 6700 करोड़ की मैं बात कर रहा हूँ। और ऐसा क्यों हो रहा है, ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बात कर रहा हूँ, क्योंकि आप देख सकते हो TCS to add rupees 1218 crore as an exceptional item in a September 2020 quarter book as part of epic case. Yes दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा कि टीसीएस के ऊपर यहाँ पे एक केस चल रहा था एंड इसी के चलते 1200 करोड़ यहाँ पे शायद से अगर वो केस में हार जाते तो उनको वो पे करना पड़ेगा। तो इसीलिए टीसीएस ने ऑलरेडी इसका प्रोविजनिंग करके रखा हुआ है। सो प्रोविजनिंग अगर करेंगे तो डेफिनेटली जो उनका प्रॉफिट रहेगा वो 1200 करोड़ से हम लोग को मतलब उतना हम लोगों को कम होते हुए यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो इसीलिए यहाँ पे टीसीएस ने पहले ही बोल दिया है कि ये जो चीज़ रहेगी इससे हम लोगों को प्रॉफिट नीचे जाते हुए देखने को मिलेगा, तो प्लीज़ इसको परफॉर्मेंस खराब है ऐसा मत सोच लेना, इसको एक्सेप्शनल आइटम में कवर कर लेना, क्योंकि ऑब्वियसली ये जो चीज़ें रहती है लीगल चीज़ें रहती है, ये कोई बार बार नहीं होती कि हर साल हम लोग को हर क्वार्टर में देना पड़े। अभी आप देख सकते हो इतने साल से मैं भी वीडियो बना रहा हूँ, कभी भी टीसीएस में हम लोगों ने ऐसी चीज़ें सुनी नहीं, तो अभी फर्स्ट टाइम अभी हम लोग को सुनते हुए देखने को मिल रहा है, तो इसलिए उन्होंने इसको एक्सेप्शनल आइटम में डाल दिया है। सो आप लोग देख सकते हैं कंपनी का प्रॉफिट बहुत ही शानदार रहेगा, लगभग 7000 करोड़ से भी ऊपर रहेगा। बट इसके एडजस्टमेंट के बाद हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि 6700 के आसपास, 6700 करोड़ के आसपास यहाँ पे उनका पैट हम लोग को स्लिप होते हुए देखने को मिल सकता है। सो शॉक मत हो जाना कि इतनी बड़ी गिरावट कैसे। सो ये गिरावट दोस्तों एक्सेप्शनल आइटम के बदौलत यहाँ पे हो सकती है, जो कि ऑलरेडी मैंने आप लोगों को यहाँ पे इत्तला कर दिया है। सो दोस्तों जो भी चीज़ मैंने आप लोगों को बोली ऑब्वियसली आप देख सकते हो टीसीएस ने खुद बताया कि प्रोविजनिंग इससे रिलेटेड यहाँ पे बुक्स में यहाँ पे कर चुके हैं, legal claim is being made as a matter of prudence. So already ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, उन्होंने ऐसा दिखाई दिया, प्रोविजनिंग मतलब बता दिया कि चलो हमारा 1200 करोड़ यहाँ पे जा चुका है। सो पहले उन्होंने उसको खुद का माना ही नहीं है। अगर वो फॉर एग्जांपल ये रिवर्स हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, हम लोग को और तेज़ी फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। उसके लिए हम लोग को न्यूज़ के ऊपर यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि इनका ये जो केस चल रहा है उससे रिलेटेड क्या अपडेट यहाँ पे फिलहाल आ रहा है।
सो, दोस्तों टीसीएस की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे करेंसी ग्रोथ रेट है, आप सभी लोगों को पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकती है एंड वो कितने तक हो सकती है, मुझे ऐसा लगता है 2.5% के आसपास हम लोगों को वो यहाँ पे देखने को मिल सकती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स रहते हैं, जैसे कि कंपनी का रेवेन्यू क्या हो सकता है। सो कंपनी का revenue quarter on quarter basis में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। लास्ट टाइम 38,300 के करोड़ के आसपास था, इस वक्त 39,200 करोड़ के आसपास हो सकता है। मतलब यहाँ पे भी लगभग 2.5 मतलब ढाई परसेंट के आसपास की जंप हम लोग एक्सपेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं। रेवेन्यू के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ईबीआईटी की, earning before interest and tax, यहाँ पे मैं वापस लिखना चाहूँगा वरना आप लोग भूल जाते हो। ईबीआईटी की ऑब्वियसली हम लोग को वो नीचे जाते हुए देखने को मिल सकता है, ये सारी चीज़ें आपको पता है। सो यहाँ पे भी लगभग हम लोग को 7 से 8% की जंप देखने को मिल सकता है। एंड मार्जिन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों मार्जिन से रिलेटेड, मार्जिन मुझे लगता है कि 25% तक यहाँ पे आ सकता है। अगर टीसीएस ने अगर अपने मार्जिन 25% के ऊपर निकाल दिए तो बहुत ही गजब का, मतलब ज़बरदस्त धमाका हम लोगों को होते हुए देखने को मिल सकता है। मतलब लास्ट टाइम आप लोगों ने देख लिया कल ही कि कैसे टीसीएस 100-150 पॉइंट भागा, वैसे भी शायद से वो यहाँ पे भाग सकता है। उसी के साथ साथ बाकी भी चीज़ें मैटर करती है कि वो यहाँ पे क्या करते हैं बायबैक से related and all that, but फिलहाल हम लोग ये सारी चीज़ें यहाँ पे कह सकते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कमेंट्री कि दूसरे जो सेकंड हाफ यहाँ पे रहने वाले हैं वो कंपनी के लिए कैसे हो सकते हैं, क्या दिक्कतें हो सकती है, इससे रिलेटेड भी कमेंट्री इंपॉर्टेंट है। सो दोस्तों कल अगर मैं बात बताई जाए तो सिर्फ, सिर्फ टीसीएस के नंबर नहीं है, इनफैक्ट हम लोग बोल सकते हैं एंटायर आईटी सेक्टर के भी नंबर है, क्योंकि टीसीएस एक ऐसा परफॉर्मर है जो कि नंबर वन, नंबर वन है। सो आप सभी लोग पता है अगर नंबर वन के ही नंबर्स कम आ जाते सो बाकी नंबर्स जो बाकी कंपनीज के रहते उनके भी सेंटिमेंट्स बिगड़ जाते कि वो भी उन्हीं की तरह परफॉर्मेंस कर सकते, उससे भी पुअर परफॉर्मेंस दे सकते हैं। सो कल टीसीएस के नंबर ये बहुत ही ज़बरदस्त एंड इंपॉर्टेंट रहने वाले, जिसके चलते हम लोग को बाजार में ज़बरदस्त हलचल धमाका होते हुए देखने को मिलने वाली है। सो कल का दिन टीसीएस का ही यहाँ पे रहने वाला है। रिजल्ट की अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे बताया जा रहा है कि मार्केट खत्म हो जाने के बाद ही आएंगे, बट उसके उफ-, फिलहाल भी अगर आप उसके ऊपर नज़र रखोगे, मतलब अगर आप चार्ट पैटर्न के ऊपर नज़र रखोगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा पहले चार्ट पैटर्न बिल्कुल फ्लैट रहेगा, मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे ज़्यादा किधर जाएगा ही नहीं। अगर वो सडनली ऊपर नीचे गया तो समझ लेना कि कुछ तो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ चुकी होगी कि रिजल्ट से रिलेटेड क्या हो सकता है, जिसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है। सो यही कहना चाहूँगा वापस आप लोगों को, जो लोग सिर्फ ऊपर ऊपर से सारी बातें चुनते हैं, सी-, सीखते हैं कि मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि कल ये एक ही स्टॉक पूरे बाजार को हिला देगा, इसका अर्थ ये नहीं कि कल एक ही दिन में वो 100 जाएगा या फिर 200 जाएगा। कल इनके रिजल्ट है, रिजल्ट तय करेंगे कि ये कंपनी कहाँ जाने वाली है। इंटरिम डिविडेंड अगर दे देते तो और भी बड़ी बात है, ऑलरेडी 4 बार दे चुके हैं, शायद से 5वीं बार भी आ जाए, कंपनी का बिजनेस अच्छा हो तो। एंड सबसे खास बात बायबैक, इसके ऊपर सभी लोगों की नजरें हैं कि बायबैक क्या हो जाता है। इवन दो अगर रिजल्ट थोड़ा सा कम भी रहेगा उन्नीस बीस हो गया, बट अगर बायबैक्स अगर शानदार रहा, उसका प्रीमियम अगर बहुत ही ज़बरदस्त हुआ, तीन हज़ार भी बताया जा रहा है, अभी सच है झूठ है किसी को भी नहीं पता, बट अगर ऐसा हो जाता है, इतना हायर लेवल पे अगर रखा जाता है बायबैक, सो ज़बरदस्त तेज़ी हम लोग को आने वाले नेक्स्ट दिन में देखने को मिल सकती है। सो याद रखना दोस्तों, कल कोई स्टंट नहीं करना है। जैसे मैंने कहा कि धमाका होगा मतलब उनको लगेगा कि मार्केट खुलते ही ये भागेगा या गिरेगा, ये रिजल्ट के बाद ही ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल सकती है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आई होगी। तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।